Hello guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. So हम लोग हमारा Deep Learning का प्लेलिस्ट कंटिन्यू कर रहे हैं। हमने लास्ट वीडियो में सीखा था कि एक न्यूरल नेटवर्क प्रेडिक्शन कैसे करता है, और मैंने आपको लास्ट वीडियो में ये भी बताया था कि हम धीरे धीरे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ मूव कर रहे हैं जिसका नाम है बैक प्रोपोगेशन। बैक प्रोपोगेशन ही वो एल्गोरिदम है जिसको यूज़ करके न्यूरल नेटवर्क्स लर्न करते हैं, ठीक है। और बोला जाता है कि वो एल्गोरिदम सीखना समझना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, तो मैं कोई भी गलती नहीं करना चाहता, मैं बहुत प्यार से उस टॉपिक को अप्रोच करना चाहता हूँ। और मुझे लगता है कि बैक प्रोपगेशन आप ज़्यादा अच्छे से तब सीख पाते हो जब आप पहले से एक बार उसको यूज़ करके देखो। सो मेरा प्लान ये है कि मैं आज के वीडियो में और अगले दो वीडियोज़ में आपके सामने दो रियल वर्ल्ड डेटा सेट्स के ऊपर बैक प्रोपगेशन चला के दिखाऊंगा, एज इन न्यूरल नेटवर्क्स को ट्रेन करके दिखाऊंगा। हम Keras लाइब्रेरी यूज़ करेंगे because उससे चीज़ें बहुत ईजी हो जाती हैं और आप फर्स्ट हैंड देखोगे कि किस तरीके से एक न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर को बनाया जाता है, उसको किस तरीके से ट्रेन किया जाता है और फिर उससे प्रिडिक्शन कैसे लिया जाता है। Not only that, मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि आप उस न्यूरल नेटवर्क को इम्प्रूव कैसे कर सकते हो। मुझे लगता है ये सारे कॉन्सेप्ट्स अगर आप एक बार प्रैक्टिकली देख लोगे तो फिर आगे जब हम बैक प्रोपगेशन पढ़ेंगे आप उसको थोड़ा और बढ़िया तरीके से समझ सकते हो। सो प्लान बहुत सिंपल है। आज हम लोग एक क्लासिफिकेशन डेटा सेट के ऊपर काम करेंगे। मैंने जो डेटा सेट चूज़ किया है उसका नाम है Customer Churn Prediction. एक बैंक का डेटा सेट है जहाँ पे कस्टमर्स बैंक छोड़ के जा रहे हैं और हमें डेटा को देख करके बताना है कि कौन सा कस्टमर बैंक छोड़ेगा फ्यूचर में, ठीक है। सिमिलरली नेक्स्ट वीडियो में will do a different problem, वहाँ पे हम मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम करेंगे। आज जो प्रॉब्लम है वो बाइनरी क्लासिफिकेशन है, 1 0। हम मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन करेंगे और फिर एक और वीडियो में हम लोग एक रिग्रेशन प्रॉब्लम को भी अप्रोच करेंगे। पूरा आइडिया इन तीन वीडियोस का ये है कि मैं चाहता हूँ कि आप पहले बैक प्रोपगेशन पढ़ने के भी पहले एक बार देख पाओ कि होता क्या है, न्यूरल नेटवर्क को बनाना, उसको ट्रेन करना और उससे प्रिडिक्शन करना, सो that जब आप इन चीज़ों को पढ़ो तो फिर आप डॉट्स कनेक्ट कर पाओ और ज़्यादा सही तरीके से सीख पाओ, ठीक है। So that's it for the introduction, let's start the video.
तो guys, this is the data set जिसके ऊपर हम लोग काम करेंगे। Credit card customer churn prediction data set है ये। सो बेसिकली ये किसी बैंक का डेटा है जहाँ पे उन लोगों ने अपने कुछ कस्टमर्स का डेटा स्टोर कर रखा है और ये डेटा ये बताता है कि उनके कस्टमर्स ने उनका बैंक छोड़ दिया या वो अभी भी कस्टमर है, ठीक है। तो चर्न प्रेडिक्शन में Machine Learning बहुत यूज होता है, अलग अलग कंपनीज चर्न प्रेडिक्शन के लिए Machine Learning मॉडल्स बनाती हैं। तो I thought this is a good starting point, this is a good example, ठीक है। तो डेटा सेट बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, हमारे पास टोटल मिला के 14 कॉलम्स हैं और नंबर ऑफ रोज भी अराउंड 10,000 है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, हमने अभी कुछ इंस्टॉल तो किया नहीं है TensorFlow Keras हमारे सिस्टम पे, वो हमने सीखा नहीं है। तो I will use Kaggle का इंटरफेस, मैं Kaggle पे ही सारा कोड करूंगा, सारी की सारी लाइब्रेरीज हमें वहाँ पे प्री इंस्टॉल्ड मिल जाएंगी, तो कुछ भी इंस्टॉलेशन का हमारा लफड़ा नहीं रहेगा, ठीक है। तो will click on new notebook and this will create a new notebook. यहाँ पर ही हम अपना कोड लिखेंगे। So let's run the first cell, और जब तक फर्स्ट सेल रन हो रहा है तब तक I will write this code. Pandas के रीड CSV को कॉल करेंगे और this should give me the file path. एक बार जैसे ही फाइल पाथ मिल जाएगा, ये रहा हमारा फाइल पाथ, इसको हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। और अब मैं दिखाता हूँ कि हमारा डेटा एग्जैक्टली दिखता कैसा है। Let me also print the shape. तो 10,000 बाय 14, 10,000 कस्टमर्स का डेटा है अक्रॉस 14 कॉलम्स। एक एक करके हम लोग देखेंगे कि हमारे कॉलम्स क्या क्या हैं। सो पहला is row number, जो मुझे नहीं लगता किसी भी काम का है। सेकंड is customer ID, जो अगेन I don't think कुछ काम की होनी चाहिए। Third is surname, surname of the customer, ठीक है। तो यहाँ पे मे बी कुछ मिल जाए, बट सिंस अभी हमारा end goal is to learn how to use Keras and how to build artificial neural networks, तो इस पॉइंट पे हमें इस प्रॉब्लम के जड़ में घुसने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से सरनेम भी हम हटा सकते हैं। Next is credit score, I guess customer की क्रेडिबिलिटी के हिसाब से। ज्योग्राफी है हमारे पास, which is a categorical column. हमारे पास जेंडर है, एज है, टेन्योर है, मतलब कितने सालों से I guess customer bank के साथ जुड़ा हुआ है। बैलेंस, अकाउंट बैलेंस है यहाँ पर, कितने प्रोडक्ट्स यूज कर रहा है बैंक के, मतलब यहाँ पे हो सकता है क्रेडिट कार्ड यूज कर रहा हो, डेबिट कार्ड यूज कर रहा हो, FD, RD कुछ भी हो सकता है, म्यूचुअल फंड्स हो सकता है। हैज क्रेडिट कार्ड 1 या 0, सिंपल सी बात है। Is active member, I guess it depends on the number of transactions the customer is performing. Estimated salary, तो ये बैंक ने खुद से निकाला होगा I guess, कोई और Machine Learning मॉडल यूज करके, ताकि उनको पता चल पाए कि उनके कस्टमर्स का ईयरली सैलरी कितना है। और फाइनली हमारा टारगेट कॉलम is exited, तो 1 मतलब कस्टमर बैंक छोड़ के चला गया और 0 मतलब अभी भी है, ठीक है। तो कुछ बेसिक चीज़ें हम लोग पहले पता कर लेते हैं, जैसे कि क्या कुछ मिसिंग वैल्यूज हैं। तो if I run df.info, You can see किसी भी कॉलम में हमारे पास मिसिंग वैल्यू नहीं है। ऑल्सो जो डेटा टाइप है वो सही लग रहा है। दो चीज़ों में ऑब्जेक्ट है, सरनेम, ज्योग्राफी और gender, which is fine. Balance इन्होंने फ्लोट में बता रखा है, एस्टिमेटेड सैलरी फ्लोट में बता रखा है, बाकी सब कुछ इंटीजर है, तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ नहीं है। एक और चीज़ जो चेक कर लेनी चाहिए वो है कि क्या डुप्लीकेटेड रोज हैं। ये कोड हमें बताएगा कि क्या कोई भी डुप्लीकेटेड रो है। जीरो आ रहा है मतलब कोई डुप्लीकेटेड रो नहीं है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, एक बार देखते हैं कि कितने कस्टमर्स ने बैंक छोड़ा, कितने लोग अभी भी हैं। I would write this code exited dot value counts। तो क्लियरली दिख रहा है कि अराउंड 8000 लोग अभी भी हैं और 2000 लोगों ने छोड़ा है, तो ये थोड़ा इम्बैलेंस क्लासिफिकेशन का प्रॉब्लम हो रहा है। बट अगेन इस पॉइंट पे हमारा कंसर्न <clears throat> ये नहीं है कि हम एकदम ही परफेक्ट मॉडल बनाएं, अभी हमें बस सीखना है। बट येस, अगर हम एक्चुअली इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे होते तो हमें इसको भी कंसिडर करना पड़ता। Also I would like to see ये ज्योग्राफी कॉलम में कितनी कैटेगरीज हैं। So I just copy this code and I will paste it over here, और इसको हम लिखते हैं जियोग्राफी। सो तीन अलग ज्योग्राफीज यहाँ पर हैं, फ्रांस, जर्मनी और स्पेन, और थोड़ा बहुत इम्बैलेंस यहाँ पर है। जेंडर में I guess mail और फीमेल ही होना चाहिए, एक बार फिर भी लिख लेते हैं, I am sorry, gender हम लिखेंगे। तो this is fairly balanced, ठीक है। अब एक काम करेंगे हम लोग, आगे बढ़ने के पहले ये जो पहले तीन कॉलम्स हैं इनको हम हटा देंगे। Okay, so we can write this code df dot drop columns का नाम हम एक लिस्ट के अंदर प्रोवाइड करेंगे। So the first one is row number, second is customer ID and the third one is surname. और इस पे हम इन प्लेस ट्रू रख देंगे ताकि ये चेंजेस परमानेंट हो जाएं। और अब अगर हम अपने डेटा सेट को देखें तो ये रहा हमारा आउटपुट, ठीक है। तो अब कायदे से हमारा अप्रोच ये होना चाहिए था कि हम EDA वगैरह परफॉर्म करके पता करते कि इनमें से कौन से कॉलम्स, जो बचे हुए कॉलम्स हैं इनमें से कौन से कॉलम्स सच में यूजफुल हैं, कौन से यूजफुल नहीं है। इस तरह की चीज़ें हमें करनी चाहिए थी, बट अनफॉर्चुनेटली अभी हम ये नहीं कर सकते because मैं बार बार बोल रहा हूँ, हमारा end goal is not to get the perfect model, our end goal is to learn how to build an artificial neural network using Keras, ठीक है। तो मैं आपको
उस डायरेक्शन में चीज़ें करके बताता हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हमारे पास ये जो दो कैटेगोरिकल कॉलम्स है इनको हमें सबसे पहले वन हॉट इनकोड करना पड़ेगा। तो उसका तरीका बहुत सिंपल है। पैंडाज में there is a function called get dummies. यहाँ पे हम अपना डेटा फ्रेम पास कर देंगे, हमारे कॉलम्स, उन कॉलम्स का नाम लिख देंगे हम जिनको हमें ट्रांसफॉर्म करना है, जियोग्राफी, ऑल्सो जेंडर, और ड्रॉप फर्स्ट को हम ट्रू कर देंगे। इससे क्या होगा, हमें ये डेटा मिलेगा। You can see जो हमारा तीन कैटेगरीज थे उससे हमने दो कॉलम्स बना लिए, ज्योग्राफी जर्मनी और geography Spain. Geography France delete हो गया, और जो हमारे दो जेंडर्स थे उससे हमने एक बना दिया है जेंडर मेल। ठीक है, तो इन दो कॉलम से हम तीन कैटेगरीज दिखा सकते हैं, जैसे कि 0 0 मतलब फ्रांस हो गया। सिमिलरली एक कॉलम से हम दो कैटेगरीज दिखा सकते हैं, जैसे 0 का मतलब फीमेल हो गया। ठीक है, तो हमने इसको ट्रांसफॉर्म कर दिया। अब मेरे पास जो सारा का सारा डेटा है वो न्यूमेरिकल है। It means कि we are ready to build our model. ठीक है, एक चीज और जो हम करेंगे मॉडल बिल्डिंग के पहले वो है कि हम स्केल कर देंगे वैल्यूज को। सो अगर आप यहाँ पे नोटिस करो, कुछ नंबर्स बहुत बड़े हैं, लाइक 6 डिजिट नंबर्स हैं और फिर कुछ सिंगल डिजिट नंबर्स हैं। तो इस तरह में अगर आप अपना न्यूरल नेटवर्क ट्रेन करने का ट्राई करोगे तो क्या होता है कि आपका जो वेट्स का वैल्यू होता है वो जल्दी कन्वर्ज नहीं होता है। तो इसलिए बोला जाता है कि जब भी आप न्यूरल नेटवर्क्स के साथ काम कर रहे हो, प्लीज मेक श्योर कि आप मॉडल बिल्डिंग के समय अपनी सारी वैल्यूज को स्केल्ड कर दो। ठीक है, तो हम उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करेंगे। ये सब हम काफी बार कर चुके हैं। We would write x train, x test, y train, y test, train test split, x comma y comma. Let's pass our text test size to be 0.2. 80% data हम ट्रेनिंग के लिए रख रहे हैं और 20% डेटा हम लोग टेस्टिंग के लिए रख रहे हैं। और <laughs> ऑब्वियसली सॉरी, हमने एक काम तो किया ही नहीं, हमने x और y अलग नहीं किया। तो हम लोग ये कोड लिखेंगे df dot drop columns. हम लास्ट वाले कॉलम को टेम्पोररीली ड्रॉप करेंगे और जो भी बचा उसको x में स्टोर करेंगे, और y में हम लिखेंगे df का exited, और ये रहा हमारा कोड। तो अगर आप x को प्रिंट करो, ये हमारा x है, इसमें सारे इनपुट कॉलम्स हैं। और अगर आप y की बात करो तो इसमें हमारा एग्जिटेड वाला कॉलम है। और अगर आप बात करो x train dot shape की, तो यहाँ पे 8000 हमारे कस्टमर्स आ गए रैंडमली और 11 हमारे इनपुट कॉलम्स हैं, ठीक है। सो इस पॉइंट पे अब हमारे पास डेटा आ चुका है ट्रेन और टेस्ट सेट्स में। अब हमें बस क्या करना है, इसके ऊपर स्केलिंग करनी है। तो we would write this code from sklearn dot preprocessing import standard scaler class. Let's create an object of this class. हम एक नया वेरिएबल बना रहे हैं x train scaled, which will be equal to x train dot scaler dot fit transform. यहाँ पे हम पास कर देंगे अपना x train, और हम एक और वेरिएबल बनाएंगे x test scaled scaler dot transform x test, ठीक है। और अब हम इस कोड को जैसे ही रन करेंगे, हमारे पास ट्रांसफॉर्म्ड वैल्यूज आ गई। I can show you, अगर हम इस कोड को रन करें, you can see यहाँ पे एक 2D array है और इसके अंदर का हर एरे हमारा एक कस्टमर है, एंड you can see सारी वैल्यूज बहुत ही छोटी हैं, डेसिमल में आ चुकी हैं, ठीक है। तो हमने स्केलिंग कर लिया। अब हम लोग रेडी हैं Keras अप्लाई करने के लिए। तो सिंस यहाँ पर प्री इंस्टॉल्ड है सब कुछ, I will just import TensorFlow. From TensorFlow I will import Keras. From Keras, from TensorFlow dot Keras, I'll import the sequential class, and from tensorflow.keras.layers I will import dense layer जो हम यूज करने वाले हैं इस मॉडल को बनाने के लिए। सो ये इंपोर्ट हो जाने के बाद अब हमें हमारा मॉडल बिल्डिंग करना है, ठीक है। तो <clears throat> Keras में आप दो तरीके के मॉडल्स बना सकते हो, एक होता है सीक्वेंशियल और एक होता है नॉन सीक्वेंशियल। अभी हम सिर्फ स्टार्ट कर रहे हैं, हम लोग अभी सीक्वेंशियल मॉडल्स बनाएंगे। तो उसका कोड बहुत सिंपल होता है, आप लिखते हो model is equal to
सीक्वेंशियल। आप इसका एक ऑब्जेक्ट बना रहे हो और एक बार जब आपका ये मॉडल बन जाता है आप इसमें लेयर्स ऐड करते हो, ठीक है। तो हम लोग शुरू करेंगे तो हम लोग के पास एक इनपुट लेयर होगा, एक हिडन लेयर होगा और एक आउटपुट लेयर होगा, ठीक है। तो हमारा जो हिडन लेयर होगा, फॉर स्टार्टिंग हम लोग वहां पे 3 नोड्स रखेंगे, यानी 3 परसेप्ट्रॉन्स रखेंगे। तो उसका कोड ऐसा दिखाई देगा, मॉडल डॉट ऐड बोल के एक फंक्शन होता है, उसके अंदर हम डेंस क्लास का एक ऑब्जेक्ट डाल रहे हैं। डेंस बेसिकली एक डेंस लेयर क्रिएट करता है और यहाँ पे अभी फिलहाल बाय the way ये जो लेयर है ये हमारा इनपुट लेयर है और यहाँ पे हमारा जो एक्टिवेशन फंक्शन है वो रहेगा सिग्मॉइड। ऑल्सो सिंस ये हिडन लेयर हमारे इनपुट से कनेक्टेड है तो हमें बताना पड़ेगा कि कितने इनपुट्स इसे मिलेंगे, ठीक है। तो फिलहाल हम यहाँ पे लिख देते हैं input dimensions is equal to 11, क्योंकि हमारे पास 11 इनपुट कॉलम्स हैं। <clears throat> सो ये हो गया हमारा हिडन लेयर। अब हम लिखेंगे मॉडल डॉट ऐड और अब हमारा आउटपुट लेयर ऐड करेंगे जिसमें एक नोड होगा और जो एक्टिवेशन होगा वो होगा सिग्मॉइड, ठीक है। और ये रहा हमारा न्यूरल नेटवर्क का architecture. So this is some warning. अब आप क्या कर सकते हो, समरी बोल के एक फंक्शन होता है उसको रन कर सकते हो और ये आपको आपके मॉडल का समरी देगा, ठीक है। सो अगर आप देखो तो बहुत ही सिंपल है सब कुछ। हमने क्या किया है, I in fact show you. So हमने यहाँ पर इस तरह का एक न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर बनाया है। यहाँ पे टोटल मिला के हमारे पास 11 इनपुट्स हैं, ठीक है। और ये सारे के सारे इनपुट्स आपके हर नोड में जाके मिल रहे हैं, ठीक है, लाइक this, like this, ठीक है। उसके बाद का आर्किटेक्चर आपको दिखाई दे रहा होगा क्लियरली। सो अगर आप बात करो टोटल कितने ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं, यहाँ पर हैं 11 multiplied by 3 biases plus 3 biases, तो this would be 36। और यहाँ पे है 3 × 1 प्लस 1, सो यहाँ पे आ गया 4। सो टोटल आपके ट्रेनेबल पैरामीटर्स हो गए 40 जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। सो ये हो गया फर्स्ट लेयर का कनेक्शन और ये हो गया सेकंड लेयर का कनेक्शन। सो जब ये न्यूरल नेटवर्क ट्रेन होगा तो वो यही करेगा, वो ये 40 वेट्स एंड बायसेस का वैल्यू निकालेगा प्रिडिक्शन करने के लिए, ठीक है। तो अब देखो हमें क्या करना है। इतना करने के बाद हमें अपने मॉडल को कंपाइल करना होता है।
ठीक है। मॉडल कंपाइलेशन स्टेज में आप कुछ चीज़ें बताते हो, जैसे कि आप कौन सा लॉस फंक्शन यूज़ करोगे, आप कौन सा ऑप्टिमाइजर यूज़ करोगे ग्रेडियंट डिसेंट के लिए, ये सब आप यहाँ पे बताते हो। Let's say मैंने लिखा मॉडल डॉट कंपाइल और <clears throat> यहाँ पे मैंने सबसे पहले बताया कि मेरा जो लॉस फंक्शन है, सिंस ये हमारा <clears throat> binary classification problem है, हमारा जो लॉस फंक्शन होगा वो होगा बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी, जिसको आप लॉग लॉस भी बोल सकते हो। और यहाँ पे हम एक ऑप्टिमाइजर यूज करेंगे हमारे ग्रेडियंट डिसेंट एल्गोरिदम के लिए, जिसका नाम होगा एडम। तो हम बहुत सारे अलग अलग ऑप्टिमाइजर्स यूज कर सकते हैं, एडम जनरली ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। तो ये हो गया हमारा मॉडल का कंपाइलेशन। अब हम लास्ट स्टेज में क्या करेंगे, मॉडल को फिट करेंगे। यहाँ पे हम अपना एक्स ट्रेन स्केल्ड वाला डेटा पास करेंगे और यहाँ पे हम पास करेंगे वाई ट्रेन, ठीक है। साथ ही साथ आप ये भी बताओगे कि आपको अपने डेटा के ऊपर कितने पासेस लेने हैं, कितनी बार आप अपने डेटा के ऊपर घूमोगे to find out these weights and biases. मैंने बोला फिलहाल 10 बार घूमो, 10 बार में जैसा रिजल्ट आता है अकॉर्डिंगली हम लोग आगे चेक करेंगे। अब this is the stage जहाँ पे आपका न्यूरल नेटवर्क ट्रेन होता है। सो अगर मैं इस कोड को रन करूँ, you can see एक एक करके 10 बार हमारा पूरा का पूरा मॉडल हमारे डेटा पे घूमा और हर बार एक लॉस उसने कैलकुलेट किया। एंड you would see कि हर अगले ईपॉक में वो लॉस कम होता जा रहा है टू अ पॉइंट जहाँ पे लास्ट ईपॉक में हमारे पास 4.42 का लॉग लॉस है, ठीक है। तो इतना करने के बाद अब हमारा मॉडल ट्रेन हो चुका है, हमारे मॉडल के सारे वेट्स एंड बायसेस हमने कैलकुलेट कर चुके हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो वेट्स और बायसेस का वैल्यू निकला है वो कहाँ स्टोर्ड है। तो आपका ये जो मॉडल ऑब्जेक्ट है इसके अंदर लेयर्स बोल के एक एट्रीब्यूट है, हमें 0th layer पे जाना है और वहां से हमें इस फंक्शन को कॉल करना है। और ये देखो गाइस, ये रहा हमारा आउटपुट। सो ये रहे हमारे 33 वेट्स फर्स्ट लेयर के और ये रहे 3 biases. So basically I will show you इस वाले लेयर के जो 11 × 3 वेट्स थे वो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, और इसका, इसका और इसका जो बायस था वो आपको यहाँ पे दिख रहा है। सिमिलरली अगर आप लेयर में 0 के बदले 1 डाल दो तो ये रहे 3 वेट्स, ये वाला, ये वाला और ये वाला, और ये रहा इसका
इसका बायस, ठीक है। तो हमारे मॉडल ने ये कैलकुलेट कर लिया है और अब वो प्रिडिक्शन कर सकता है। प्रिडिक्शन करना बहुत ही सिंपल है। आपके पास एक फंक्शन होता है प्रिडिक्ट, आप उसमें अपना एक्स टेस्ट स्केल्ड को भेज दोगे और ये आपको आपके सारे के सारे टेस्ट वाले सेट के लिए एक प्रिडिक्शन निकाल के दे देगा। अब यहाँ पे नोटिस करने वाली बात यह है कि आपका जो आउटपुट है वो 1 या 0 नहीं है, ठीक है। और उसका रीजन बहुत सिंपल है कि आप सिग्मॉइड यूज कर रहे हो और सिग्मॉइड का आउटपुट 0 से 1 के बीच में एक प्रोबेबिलिटी होता है, ठीक है। तो अब ये आपका काम है कि आपको इस प्रोबेबिलिटी को 0 और 1 में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब 0 या 1 में कन्वर्ट करना एक्चुअली बहुत ईजी है, आपको बस एक थ्रेशोल्ड डिसाइड करना पड़ेगा। जैसे मान लो हमने थ्रेशोल्ड डिसाइड कर लिया 0.5, मतलब 0.5 से नीचे है अगर वैल्यू तो हम 0 बोल देंगे, मतलब वो कस्टमर बैंक नहीं छोड़ेगा। और 0.5 से अगर ऊपर है तो हम बोलेंगे 1, मतलब वो कस्टमर बैंक छोड़ देगा। ऑब्वियसली थ्रेशोल्ड क्या होना चाहिए इसके लिए आपको ROC, AOC, AUC curve plot करके पता करना पड़ेगा, बट फिलहाल हमने मान लिया कि हमारा output should be, the threshold should be 0.5, ठीक है। तो मैं एक काम कर रहा हूँ, मैं इस पूरी चीज को एक वेरिएबल में स्टोर कर रहा हूँ y log, और उसके बाद I am writing this code np dot where y log greater than 0.5, अगर है तो 1, नहीं है तो 0। और ये रहा हमारा output, let's call it y pred, ठीक है। सो हमारे पास y pred आ गया। अब हम देखते हैं इस मॉडल का एक्यूरेसी कितना है। सो हम लिखेंगे from sklearn dot metrics will import accuracy score, और अब हम अपने एक्यूरेसी स्कोर को प्रिंट कर देंगे। पहले हम पास करेंगे y test जो एक्चुअल डेटा है, और फिर हम पास करेंगे y pred, और ये रहा हमारा आउटपुट। इस पॉइंट पे जो हमारा आउटपुट है वो है 81.45%, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हो कि अपने न्यूरल नेटवर्क में थोड़े चेंजेस करके आप आउटपुट इंप्रूव कर सकते हो, ठीक है। तो let me show you आप क्या चेंजेस कर सकते हो। आप सबसे पहले तो नंबर ऑफ ईपॉक्स बढ़ा सकते हो, ठीक है, जो कि फिलहाल 10 है, इसको आप बढ़ा के 100,000 तक भी लोग ट्रेन करते हैं। सेकेंड, जनरली देखा गया है कि आपके जो हिडन लेयर्स होते हैं उनका एक्टिवेशन फंक्शन अगर आप रेल्यू रखो
तो वो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देता है, ठीक है। और एक काम जो आप कर सकते हो वो है कि आपके जो लेयर्स हैं, स्पेशली जो आपका हिडन लेयर है, उसका आप नंबर ऑफ नोड्स बढ़ा दो। जैसे यहाँ पे नंबर ऑफ नोड्स 3 है, आप इसको बढ़ा के 10, 30 कुछ भी कर सकते हो। तो ये एक तरीके से आपको एक्सपेरिमेंट करके देखना होता है। ऑल्सो एक लास्ट चीज जो आप कर सकते हो वो है कि आप नंबर ऑफ लेयर्स बढ़ा दो। मतलब यहाँ पर सिर्फ एक हिडन लेयर है, आप एक और ऐड कर सकते हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा ऐड करने पे ओवरफिटिंग होने लगता है, तो वही मैंने बोला कि आपको थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करके देखना पड़ेगा। तो मैं ये चेंजेस करके आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैंने ये किया कि मैंने यहाँ पे सिग्मॉइड के बदले रख दिया रेल्यू, ठीक है। आउटपुट अभी भी सिग्मॉइड ही रहेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर 11 कर दिया और यहाँ पर मैंने एक लेयर और बढ़ा दिया लाइक this, ठीक है। सो अगर आप आर्किटेक्चरल टर्म में बात करो तो अब क्या हो गया हमारे पास ये पहला हिडन लेयर है जिसमें 11 नोड्स हैं, ये एक और हिडन लेयर है जिसमें 11 नोड्स हैं और ये एक सिंगल नोड है, और यहाँ पे हमारे 11 वो हैं इनपुट्स हैं। तो अब अगर आप कैलकुलेट करो कितने ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं, तो ये हो गया 11 टाइम्स 11 वेट्स प्लस 11, तो 133 यहाँ पर हो गया। फिर 11 टाइम्स 11 प्लस 11, 133 यहाँ पे हो गया। यहाँ पे हो गया 11 टाइम्स 1 प्लस 1, तो ये हो गया 12। तो अगर आप बात करो ये हो गया 266 प्लस 12, 278 वेट्स एंड बायसेस। सो अगर आप इस कोड को रन करते हो, वो मैंने कर दिया है। अगर आप समरी पे जाओ, अच्छा मैंने शायद नहीं किया, एक बार फिर से रन करते हैं। ये रहे आपके 276 वेट्स एंड बायसेस, ठीक है। तो अब हम फिर से क्या कर रहे हैं, हम कंपाइल कर रहे हैं, और इस बार कंपाइल करते करते मैं साथ में ही आपको दिखाता हूँ कि आप कैसे एक्यूरेसी को साथ में देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ एक्यूरेसी। तो अब हमें क्या होगा, अब यहाँ तक बस लॉस दिखा रहा था, अब हमें एक्यूरेसी भी दिखाएगा आफ्टर एवरी ईपॉक, ठीक है। ऑल्सो मैं अपना ईपॉक्स बढ़ा के 100 कर रहा हूँ, और यहाँ पर मैं एक नई चीज़ ऐड कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर एक वैलिडेशन स्प्लिट ले रहा हूँ। सो वैलिडेशन स्प्लिट से क्या होता है कि आप जिस पॉइंट पे अपने मॉडल को ट्रेन कर रहे हो, आपके पास 8000 कस्टमर्स का डेटा है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, उन 8000 कस्टमर्स में भी 20% कस्टमर्स को अलग कर रहा हूँ। अब मेरा जो मॉडल है वो 8000 माइनस 20% कस्टमर्स के ऊपर रन करेगा, और रन करने के साथ ही साथ वो इन 2000 कस्टमर्स के ऊपर टेस्ट करेगा कि उसका रिजल्ट कैसा आ रहा है, और हमें एक्यूरेसी साथ में बताएगा। तो ये भी एक अच्छा टेक्निक होता है आपके मॉडल के परफॉर्मेंस को वैलिडेट करने का, ठीक है। तो ये जो हमने चेंजेस किए हैं, हम इसके ऊपर अब कोड को रन करते हैं। And there is some error.
ओके, इस कोड को शायद हमने रन नहीं किया था, इस कोड को हम रन करेंगे और अब इसको रन करेंगे एंड you can see अब कई सारा इंफॉर्मेशन हमारे स्क्रीन पर है। ईपॉक बाय ईपॉक अगर आप देखो तो हमें पहले जो ट्रेनिंग हो रहा है उसका लॉस दिख रहा है, हमें जो ट्रेनिंग हो रही है उसकी एक्यूरेसी दिख रही है, फिर हमें जो वैलिडेशन सेट है हमारा 20% वाला उसके ऊपर लॉस दिख रहा है, फिर उसके ऊपर की एक्यूरेसी दिख रही है, और ऐसा लगातार आपको हर ईपॉक में दिखेगा। और आपका एंड गोल है कि आपका लॉस रिड्यूस होना चाहिए और आपकी एक्यूरेसी बढ़ते जानी चाहिए, ठीक है। ऑल्सो एक चीज आपको और ख्याल रखना है कि आपके ट्रेनिंग की भी एक्यूरेसी रिड्यूस बढ़नी चाहिए और आपके वैलिडेशन की भी एक्यूरेसी बढ़नी चाहिए। अगर ऐसा होता है कि सिर्फ आपके ट्रेनिंग वाले डेटा की एक्यूरेसी बढ़ते चली जा रही है, वेयर एज आपके वैलिडेशन वाले की एक्यूरेसी नहीं बढ़ रही है, वो स्टैग्नेट कर गई है, तो वो ओवरफिटिंग का केस हो जाता है, ठीक है। तो let me show you, code को रन होने में ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा because behind the scenes GPU पे सारा काम हो रहा है। And you can see last step में अगर आप देखो तो थोड़ा सा हल्का सा ओवरफिटिंग का सिनेरियो दिख रहा है, क्योंकि ट्रेनिंग एक्यूरेसी 87% रीच कर गया है, whereas validation accuracy is still 84.8, ठीक है। लॉस में भी अगर आप देखो तो ट्रेनिंग वाला लॉस ज़्यादा कम हो गया है और वैलिडेशन वाला अभी भी ठीक ठाक रेंज में है, ठीक है। यहाँ पर आप फिर से वेट्स देख सकते हो, बिल्कुल जैसा हमने लास्ट टाइम देखा। ये है आपका 121 + 11 फर्स्ट लेयर का, जीरोथ लेयर का भी बिल्कुल सेम होगा। और अगर आप सेकंड वाले लेयर में जाओ तो ये रहे सेकंड लेयर पे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, फिर से प्रेडिक्शन करेंगे और फिर से ये लॉजिक अप्लाई करेंगे और फिर से हम एक्यूरेसी निकालेंगे। एंड you can see हमारा एक्यूरेसी इंप्रूव कर चुका है, अब ये 85.75 तक पहुंच चुका है, ठीक है। ऑब्वियसली अगर आप क्रॉस वैलिडेशन लगाओगे तो थोड़ा सा और कम आएगा, but again you get the idea कि आप किस तरीके से न्यूरल नेटवर्क्स बना रहे हो और किस तरीके से उनका एक्यूरेसी को आप इंप्रूव कर सकते हो। और भी कई चीजें हम सीखेंगे आगे जाके, बट अभी मैं बस आपको दिखा रहा था। एक लास्ट चीज जो मैं आपके सामने करके दिखाना चाहूंगा वो ये है कि आपको साथ ही साथ दो ग्राफ्स प्लॉट करने चाहिए। Let me show you वो ग्राफ्स क्या हैं और उनको कैसे प्लॉट करना है। सो मैं इस मॉडल को फिर से रन कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं बस क्या कर रहा हूँ कि I am creating a variable जो क्या करेगा, ये जो पूरा डेटा है आपके स्क्रीन पे इसको स्टोर कर देगा इस डिक्शनरी में। अगर आप फिर से मॉडल को ट्रेन करते हो, अब आपको हिस्ट्री बोल के एक डिक्शनरी मिलेगी जिसमें ये सारा डेटा स्टोर्ड है। तो आप क्या कर सकते हो, किसी भी स्टेज का ग्राफ प्लॉट कर सकते हो और वो ग्राफ आपको काफी इंफॉर्मेशन देता है कि आपके न्यूरल नेटवर्क ने कैसा परफॉर्म किया है, ठीक है। तो we will wait, एक बार इस मॉडल को हम ट्रेन हो जाने देंगे और उसके बाद फिर हम अपना आगे का स्टेप्स करेंगे।
आगे का स्टेप करने के लिए आपको मैटप्लॉटलिब को इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो मैं सबसे पहले वो कर दे रहा हूँ, import matplotlib dot pyplot as plt। और I guess हमारा ट्रेनिंग कंप्लीट हो चुका है और अब मैं आपको दिखाता हूँ हिस्ट्री के अंदर क्या है। So history is basically a history object, but अगर आप ये लिखो हिस्ट्री डॉट हिस्ट्री तो आपको एक डिक्शनरी मिलता है जहाँ पे चार की वैल्यू पेयर्स है। पहला की है लॉस और ये ट्रेनिंग लॉस है हर ईपॉक का, ठीक है। सिमिलरली अगर आप थोड़ा नीचे जाओ तो फिर एक्यूरेसी है ये अगेन आपके 100 ईपॉक्स की, और ये ट्रेनिंग की बात चल रही है अभी तक, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखो तो ये है वैल लॉस बोल के, यहाँ पर आपके पास हर ईपॉक का वैलिडेशन लॉस है, और अगर आप थोड़ा नीचे और जाओ तो आपके पास वैलिडेशन एक्यूरेसी है हर ईपॉक की। तो मैं दो ग्राफ्स प्लॉट करूंगा, let me show you. So I would write this code plt.plot, और यहाँ पे मैं लिखूंगा history dot history loss, and you can see ये है 1 से लेके 100 ईपॉक तक हमारा ट्रेनिंग एरर कैसे रिड्यूस हुआ है, ठीक है। सो you can see शुरू में बहुत ज़्यादा था, फिर बहुत तेजी से घटा और फिर ग्रेजुअली घटना चालू किया। इसको आप डायरेक्टली कंपेयर कर सकते हो with validation loss. Let's see validation loss किस तरीके से डिक्रीज हुआ इस पूरे के पूरी चीज़ में। सो you can see शुरू में दोनों बहुत सिमिलर थे और फिर धीरे धीरे you can see कि वैलिडेशन लॉस उतना तेजी से नहीं घटा जितना तेजी से ट्रेनिंग लॉस घटा, एंड इसलिए there is a gap. और ये गैप ही आपको बताता है कि कितने लेवल पे ओवरफिटिंग हुआ है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है ऑनेस्टली, बट आपको ये ग्राफ से ये आइडिया लग जाता है, ठीक है। I will plot the same set of graphs for accuracy, ठीक है। सो हम बस ये सारे वेरिएबल्स का नाम चेंज कर रहे हैं, एंड you can see थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट होते होते भी we have reached over here. So थोड़ा गैप है, जो भी गैप है वो 84 to 86% के बीच में है, तो अगेन बहुत ज़्यादा आप नहीं बोल सकते, but yes at some level there is some overfitting. अब यहाँ पे आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स यूज करने पड़ेंगे <clears throat> जैसे कि रेगुलराइजेशन होता है या ड्रॉप आउट होता है, वो हमने अभी पढ़ा नहीं है। बट जैसा कि मैंने आपको बोला कि मुझे आपको एक इंट्रोडक्शन देना था, एक आइडिया देना था कि जो भी अभी तक हमने पढ़ा उसको कोड में कैसे लिखना है, ठीक है, और Keras लाइब्रेरी को कैसे यूज करना है। Keras लाइब्रेरी ने चीज़ों को बहुत ईजी कर दिया है, न्यूरल नेटवर्क्स बनाना सो ईजी now. तो I hope आपको ये वीडियो देख करके दो चीज़ें समझ में आई होंगी। पहला,
अपना खुद का न्यूरल नेटवर्क कैसे बनाते हैं और उसको कैसे इंप्रूव करते हैं। दूसरा, Keras लाइब्रेरी के साथ कैसे काम करना है।
So that was the video guys. I hope आप चीज़ों को समझ पाए होंगे। मैंने बहुत ईजी तरीके से सब कुछ आपके सामने रखने का ट्राई किया। ऑब्वियसली हमारा एंड गोल ये नहीं था कि हम एकदम बेस्ट एक्यूरेसी अचीव करें या बेस्ट मॉडल बनाएं, because इस पॉइंट पे वो हमारा कंसर्न नहीं है। हमारा कंसर्न था न्यूरल नेटवर्क्स को बना के देखना, उनको ट्रेन करके देखना और उनसे प्रिडिक्शन करवाना, एंड if possible उनको थोड़ा इम्प्रूव करना। ये सारी चीज़ें हमने इस वीडियो में कवर की। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया please do like the video and please subscribe my channel. That's it from my side. Let's meet in the next video. Bye.